हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्तों। ये देखिए वाटर पंप है क्रॉम्पटन का, हाफ एचपी का। इसमें समस्या ये है कि देखिए इसमें कोयल वगैरह सब कुछ बाहर से देखने में सब कुछ नया है, इसमें कोई जला हुआ शॉर्ट वगैरह कुछ भी नहीं है, इसका स्लॉट वगैरह भी सब कुछ सही है। लेकिन इसमें दिक्कत ये आ रहा है कि कोयल जो है, मोटर जो है घूम नहीं पा रहा है। तो इसको लाया मेरे पास रिपेयर के लिए। तो देखिए यहाँ पे जो टर्मिनल निकाला हुआ है मोटर का अंदर से, दो कैपेसिटर के लिए, दो सप्लाई के लिए निकला दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए मैं आ, मेरा जो सीरीज लैंप है इससे टेस्ट कर रहा हूँ। लाइट, सीरीज लैंप का लाइट आप लोग साइड में ग्लो करते हुए देख, देख रहे होंगे। तो देखिए ये चारों तारों में जो जो है अपना जो है सीरीज लैंप जो है ग्लो करना चाहिए, कंटिन्यूटी जो है बराबर मिलना चाहिए, लेकिन नहीं मिल रहा है। तो ये देखिए बहुत ही परेशान करने वाली जो है सिचुएशन है, क्योंकि देखिए कोयल वगैरह बिल्कुल नया है यहाँ पे, सिर्फ मोटर का जो बाहर का बॉडी है, क्योंकि ये बाहर में रहता है तो थोड़ा सा गंदा है, पुराना हो चुका है। तो कहीं जला उला भी नहीं है कि इसको जो है तुरंत ही जो है नया कोयल इसको जो है निकाल करके बैठा देंगे, ऐसा भी नहीं है। तो देखते हैं, इसको कोशिश करते हैं रिपेयर करने के लिए। देखिए पहले क्या करना है, यहाँ पे जो टाई वगैरह जो धागा वगैरह जो है बाइंडिंग करके रखा है, इसको हम लोग जो है काट कर देंगे। जिस तरफ में अपना जो टर्मिनल निकलता है मोटर का, उस तरफ में आपको काटना है। इस तरह से देखिए ध्यान से आपको जो है निकाल देना है। यहाँ पे जो भी रस्सी वगैरह धागा वगैरह जो है बांध करके रखा है कंपनी। तो ये काटते समय आपको बहुत ही ध्यान से काटना है, क्योंकि ये जो कोयल का जो तार है इसमें ये एनामल कॉपर का तार होता है, इसको लीकेज ना हो, इसमें कोई दाग वगैरह ना पड़े, क्योंकि एनामल छूट जाएगा, सप्लाई जो है लीकेज होने का चांसेस होता है। तो इस तरह से बहुत ही ध्यान से जो है मैं जिस तरह से काट कर रहा हूँ इस तरह से देखिए यहाँ पे दो कनेक्शन बना हुआ है, रस्सी से बांध करके रखा है यहाँ पे। तो एक चीज़ कोयल को बदलने से पहले आप ये ट्राई कर सकते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पे कोई कनेक्शन वगैरह जो है जो जॉइंट वगैरह हो सकता है जो कि छूट गया होगा। तो ये चीज़ आप एक बार देख सकते हो कोयल को बदलने से पहले। अगर कनेक्शन वगैरह बिल्कुल सही है और जो है फॉल्ट आपको नहीं मिल पा रहा है, तो लास्ट ऑप्शन है कि इसका कोयल जो है हम लोग बदल देंगे। तो इस तरह से ध्यान से, जिस तरह से मैं ये रस्सी वगैरह जो है काट करके निकाल रहा हूँ, इस तरह से आप भी काट करके जो है ध्यान से, बहुत ही ध्यान से, क्योंकि कोयल को चोट ना पहुँचे।
तो फटाफट इसको काट देता हूँ मैं। तो देखिए काट मैं कट करके रस्सी वगैरह एक साइड के निकाल दिया हूँ। यहाँ पे दो दो जो है जॉइंट है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो है थर्मल फ्यूज़ लगा हुआ है। तो ये देखिए थर्मल फ्यूज़ वगैरह बिल्कुल सही है। मैं अपना सीरीज लैम्प से टेस्ट करके दिखा रहा हूँ आपको। तो देखिए सीरीज लैम्प जो है ग्लो कर रहा है, आप लोग साइड में सीरीज लैम्प का लाइट ग्लो करते हुए दिखाई दे रहा होगा। तो बाकी जो दो कैपेसिटर का कनेक्शन है, इसमें एक में मिल रहा है, दूसरा में नहीं मिल रहा है। तो देखिए इस तरफ का तो हो चुका है, अभी यहाँ पे इस तरफ में भी एक और जॉइंट है, इसको भी हम लोग खोल करके चेक कर लेंगे। अगर यहाँ पे भी नहीं मिल रहा है तो कोयल को थोड़ा सा उठा करके हम लोग जो है फैला करके देख लेंगे कहीं टूटा हुआ कनेक्शन, क्योंकि कभी-कभी जो है शॉर्ट होने की वजह से एक दो तार कट हो जाता है, इसको भी चेक कर लेंगे। तो देखिए कनेक्शन वगैरह बन रहा है यहाँ पे भी, सॉरी देखिए कनेक्शन नहीं बन पा रहा है यहाँ पे देखिए। तो कहीं से भी जो है कनेक्शन टूटा फूटा नहीं है। और यहाँ पे जो जॉइंट किया गया है टर्मिनल के लिए, आ, क्योंकि ये स्पॉट वेल्डिंग का स्पॉट वेल्डिंग से जो है इसको सोल्डरिंग किया गया है, तो इसमें कनेक्शन जो है लॉस होने का कोई चांसेस नहीं है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी धागा जो है कोयल को बांध करके रखा है, सभी धागा को हम लोग खोल देंगे। खोल करके कोयल को थोड़ा थोड़ा सा फैला करके जो है उठा करके देख लेंगे, अगर रनिंग और स्टार्टिंग दोनों में। तो देखिए यहाँ पे जो भी धागा वगैरह बंधा हुआ था मैं निकाल दिया हूँ। तो इस तरह से स्क्रू ड्राइवर का मदद से जो रनिंग कोयल है इसको थोड़ा सा उठा देंगे ध्यान से, मगर बहुत ही ध्यान से आपको करना है क्योंकि कोयल को कोई चोट ना पहुँचे। थोड़ा सा हल्का सा दबा करके इसको उठा देना है। उठाने के बाद आ, कहीं अगर कनेक्शन वगैरह अगर टूटा होगा तो आपको दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ पे एक कनेक्शन टूटा हुआ है स्टार्टिंग कोयल का, सॉरी स्टार्ट रनिंग कोयल का। तो देखिए स्टार्टिंग रनिंग दोनों में जो है देखिए कहीं शॉर्ट हो गया था होगा, दो तीन तारे जो है छुटा हुआ है यहाँ पे, आ, बिल्कुल शॉर्ट होकर के जो है कनेक्शन का जो कोयल का जो तार है टूटा हुआ है। तो सही तार को चूज़ करके देखिए इसको आपको इसको छेड़ने से पहले जो भी तार टूटा हुआ है इसको ध्यान से जो है आपको पता चलना चाहिए कि ये तार हाँ यहाँ पे जोड़ना है। तो देखिए ध्यान से इस तरह से आपको उठा करके रख देना है। देखिए कोयल को छेड़छाड़ करने से पहले। तो देखिए अभी हमको पता चल जाए, देखिए ये तार यहाँ पे जो टूटा हुआ है ये कहाँ पे जोड़ना है। तो देखिए लगभग तीन तार जो है टूटा हुआ है यहाँ पे, और स्टार्टिंग में रनिंग में दोनों में टूटा हुआ है। तो देखिए मैं इस तरह से जो है जोर लगा दिया हूँ सैंपल के तौर पे आप लोग को दिखाने के लिए। तो इसको इस तरह से Connection मत कीजिएगा। कर, करने के बाद जो है करिए Connection करने के बाद स्लीव पाइप ज़रूर लगाइए। और जो है स्लीव पाइप लगाने से पहले जो है ये जो जॉइंट है इसको जो है आपके पास सोल्डरिंग आयरन होना बहुत ही ज़रूरी है। सोल्डरिंग आयरन का मदद से इसको सोल्डरिंग ज़रूर कीजिएगा अच्छी तरह से। और जो भी जॉइंट है इसको स्लीव पाइप लगा करके आप छुपा करके रख दीजिए। तो देखिए अभी मैं इसको जॉइन कर दिया हूँ, जो भी Connection का तार जो है कोयल का तार जो है टूटा हुआ था। तो अभी ये देखिए चारों टर्मिनल में मैं कंटिन्यूटी चेक करके आप लोग को दिखा रहा हूँ सीरीज लैम्प के ज़रिए। तो देखिए यहाँ पे कैपेसिटर का दोनों Connection में कंटिन्यूटी बन गया, यहाँ पे भी बन गया, अब यहाँ पे भी बन चुका है। देखिए तो देख पा रहे होंगे अभी आप मोटर का Connection जो है मोटर का बॉडी को लगा करके अगर आप चलाएंगे मोटर जो है चलने लगेगा। तो इस तरह से अगर जला हुआ नहीं है कोयल जो है मोटर आपके पास आता है, या तो आप खुद का मोटर जो है इस तरह से कोयल वगैरह बिल्कुल सही है और कहीं जला वला नहीं है, कहीं स्लॉट स्लॉट में जो है कोई ख़राबी नहीं है, आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो इस तरह से मल्टीमीटर होना बहुत ही ज़रूरी है अगर सीरीज लैम्प नहीं है तो। तो इस तरह से ये तरीका आजमा करके आप जो है थोड़ा सा समय निकाल करके इसको जो है अगर इस तरह से होता है, क्योंकि मोटर जो है कभी-कभी इस तरह से जल करके जो है एक दो Connection छूट जाता है, तो आप भी इस तरह से रिपेयर कर सकते हो इसको।